वीडियो में हुए नॉइज़ को रिमूव करना चाहते हो तो पहले आप इस वॉइस को सुनिए।
बैकग्राउंड नॉइज़ को आप कैसे डिलीट कर सकते हैं, बैकग्राउंड नॉइज़ को आप कैसे डिलीट कर सकते हैं।
एक वीडियो में नॉइज़ सुनाई दे रही है और दूसरे वीडियो में नॉइज़ सुनाई नहीं दे रही है। तो इस तरह आज इस वीडियो में बैकग्राउंड में हुए नॉइज़ को बहुत ही आसानी से आप रिमूव कर सकते हो। सारा ट्यूटोरियल इस वीडियो में मैं बताऊंगा।
अब आपको सबसे पहले capcut एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इसे ओपन करने के लिए आपको वी पी एन एक होता है, उससे कनेक्ट करना होता है। तो कनेक्ट कैसे कर सकते हैं, मेरा यहाँ पर एक वी पी एन है, मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ, यानी उससे कनेक्ट कर देता हूँ। तो कनेक्ट करने के बाद ही देखिए कितना अच्छा सा वी पी एन कनेक्ट हो गया है। अब कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने इसे बैक कर दिया, यहाँ से भी बैक कर दिया, ये वी पी एन कनेक्ट हो गया है। ठीक, जैसे कनेक्ट नहीं होगा यहाँ से मैं बैक आता हूँ तो दो पाँच सेकेंड दस सेकेंड आप रुक जाना थोड़ी देर, तो ये वी पी एन कनेक्ट हो जाता है और ऑटोमेटिक वो कनेक्ट होकर चलने लगता है। तो यहाँ पर मैं capcut पर क्लिक किया और यहाँ से एक अगर जहाँ आपका कोई भी वीडियो बनाए हैं तो यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है आपको और वहाँ से एक वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद आप करना क्या होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको उस रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक रेशियो, ठीक, यहाँ पर रेशियो में लिखा है एस्पेक्ट रेशियो, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर जहाँ हम वीडियो बना रहे हैं यूट्यूब के लिए तो इसे सेलेक्ट करेंगे सोलह रेशियो नाइन का, और अगर जहाँ शॉर्ट वीडियो के लिए बना रहे हैं तो नाइन रेशियो सोलह का, ठीक, सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं यूट्यूब के लिए बना रहा हूँ, इसे सेलेक्ट कर लिया। अब सबसे पहले हमें करना क्या होगा, इसकी आवाज़ को बदलना है, यानी अच्छे से रिमूव करना है और जो बैकग्राउंड में हो रहे नॉइज़ को उसे भी हमें डिलीट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं ऑडियो पर क्लिक किया, जैसे ऑडियो पर क्लिक किया यहाँ पर आपको दिखाई देगा साउंड, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए अभी मेरा कनेक्ट नहीं हुआ, एक बार मैं मैं फिर से यहाँ पर ये कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पर साउंड पर क्लिक करना है। साउंड पर देखिए जैसे आप क्लिक करते हैं तो ढेर सारा यहाँ पर साउंड आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें इसे आपको यहाँ पर ऑन, यहाँ पर क्लिक किए, सेलेक्ट किए, तो यहाँ पर हमें करना क्या होगा, सबसे पहले वॉइस को जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखिए मैं दिखा बैलून का ऑप्शन दिख रहा है। सबसे पहले इसी बैलून पर आपको क्लिक करके आपको हंड्रेड परसेंट कर लेना है। उसके बाद आपको दिखाई देगा यहाँ पर इनहांस, ठीक, यहाँ पर दिखाई देगा एक इनहांस वॉइस, इसी पर आपको टाइप कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पर आप टाइप कर देते हैं तो इसे ऑन कर देना है। ऑन करते ही यहाँ पर इनहेंस वॉइस हो रहा है, तो आप देख सकते हैं कि ये जो आपका वॉइस है ये भी आपका रिमूव करने का काम कर रहा है और थोड़ा सा बढ़ाने का वॉइस काम कर रहा है कि जो थोड़ा सा आपका वॉइस लिमिट है यानी कि डाउन है उसे आपको बिल्डअप कर दे रहा है। तो यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप हंड्रेड परसेंट रखना चाहते हैं तो हंड्रेड भी कर दीजिए, ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आए, यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, ये थोड़ा सा और है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है रिड्यूस नॉइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ रिड्यूस नॉइस, ठीक, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन है रिड्यूस नॉइस आपको दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको रिड्यूस नॉइस को ऑन कर देना है। जैसे ही आप ऑन करते हैं वैसे ही आपको दिखाई देगा कि ये आपका नॉइस जो बैकग्राउंड में नॉइस चल रहा था यहाँ से वो सिंपली सा हटा दिया है। अब यहाँ से आपको वीडियो को सेव कर लेना है। तो यहाँ पर अगर जहाँ बहुत अच्छे से मैं आपको बताया हूँ कि किस तरह से आप बैकग्राउंड नॉइज़ को डिलीट कैसे कर सकते हैं, रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो इस चैनल पर अगर जहाँ आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।